नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Ravinder Jaiswal आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले में पुरुषों में पाई जाने वाली एक और कॉमन समस्या, यानी कि मेल्स में पाई जाने वाली एक और कॉमन समस्या, जिसे कि हम प्रोस्टेट ग्लैंड का बढ़ना या फिर बीपीएच यानी कि बेनाइन प्रोस्टेट हाइपरट्रॉफी या फिर गदूद का बढ़ना भी बोल सकते हैं। ये जो प्रॉब्लम है दोस्तों बहुत ही कॉमन है, ऑलमोस्ट फिफ्टी प्लस की एज में पाई जाती है और ऑलमोस्ट हर दूसरे मेल्स में ये समस्या पाई जाती है। दोस्तों, इसके क्या-क्या लक्षण होते हैं, क्या-क्या साइन और सिम्टम होते हैं, हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और इसके क्या-क्या कॉम्प्लिकेशंस होते हैं और इसकी होम्योपैथिक मेडिसिन इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, प्रोस्टेट एक ग्लैंड होता है जो कि अखरोट की शेप में होता है। ये मेल्स में पाया जाता है। जैसा कि आप इस फिगर में देख रहे हैं कि ये जो ऊपर का स्ट्रक्चर है इसे यूरिनरी ब्लैडर कहते हैं, जिसे कि हम पेशाब की थैली कहते हैं। इसके नीचे जो, जिसके द्वारा पेशाब निकलता है उसे हम यूरेथ्रा बोलते हैं। और इसके आसपास की जो एक ग्लैंड दिख रही है आपको, ये प्रोस्टेट ग्लैंड है। दोस्तों, जैसे जैसे उम्र बढ़ती है प्रोस्टेट ग्लैंड की जो टिश्यूज़ है उसमें एक्टिविटी ऑलमोस्ट तेज़ होने लग जाती है और इसकी वजह से ये जो यूरेथ्रा है ये दबने लग जाता है, जिसकी वजह से यूरिन रिलेटेड कुछ symptoms आने लग जाते हैं। प्रोस्टेट ग्लैंड का फंक्शन हमारी बॉडी में ये होता है दोस्तों, जो कि, जो कि सीमन होता है, जो हमारा स्पर्म होता है, जिस फ्लूइड में पाया जाता है उस फ्लूइड को ये प्रोस्टेट ग्लैंड बनाता है। दोस्तों, ये जो प्रॉब्लम है पचास या पचपन साल की एज, एज में आना शुरू हो जाती है और इसमें कुछ यूरिन रिलेटेड सिम्टम दिखाई देते हैं। ऑलमोस्ट थर्टी थ्री परसेंट यानी कि एक तिहाई लोगों में ये पाया जाता है और जैसे जैसे एज बढ़ती है एटी फाइव ईयर्स की एज तक इसमें यूरिन रिलेटेड symptoms आने शुरू हो जाते हैं। तो आइए जानते हैं क्या क्या symptoms जो है प्रोस्टेट ग्लैंड के बढ़ने की वजह से हमारी बॉडी में दिखाई देना शुरू हो जाते हैं। तो इसका जो पहला सिम्टम है दोस्तों वो है फ्रिक्वेंट यूरिनेशन, यानी कि यूरिन जो आपको जाने की अर्ज है वो बहुत फ्रिक्वेंट होती है। आप यूरिन करके आते हैं और आपको दोबारा से ऐसा लगता है कि अभी यूरिन दोबारा से जाना पड़ेगा। ये जो अर्ज है वो रात में ज़्यादा होती है दोस्तों। आप यूरिन कर कर आते हैं और फिर आपको दोबारा से आप थोड़ी देर बाद आपकी नींद खुल जाती है, फिर आपको अर्जिंग होती है, जिसकी से जो आपकी स्लीप है वो डिस्टर्ब होना शुरू हो जाती है। इसके अलावा जो इसका नेक्स्ट सिम्टम देखा गया है वो ये है कि आपकी जो यूरिन होल्ड करने की जो क्षमता है वो भी कम होने लग जाती है। इसकी वजह से क्या है, जो आपका यूरिन है वो लीकेज लीक होना शुरू हो जाता है, जिसे हम यूरिनरी लीकेज बोलते हैं। आप बाथरूम तक पहुंच नहीं पाते और आपका जो यूरिन है वो दो चार ड्रॉप्स निकल ही जाता है। इसके अलावा जो यूरिन का जो स्ट्रीम है वो भी वीक होना शुरू हो जाता है। आपको याद होगा कि एक नॉर्मल सिचुएशन में जब आप यूरिन करने जाते हैं तो उसका एक फ़्लो होता है, जो पेशाब है वो पैरों से काफ़ी दूर की तरफ गिरता है। बट प्रोस्टेट की जो symptoms जब आना शुरू हो जाते हैं बॉडी में तो इसके में क्या होता है, जो यूरिन का जो फ्लो है वो भी कम होना शुरू हो जाता है और जो पेशाब है वो दूर जाने की जगह पास पैरों के पास ही गिरना शुरू हो जाता है और इसमें ड्रिबलिंग भी शुरू हो जाती है, क्योंकि जो प्रोस्टेट है वो यूरेथ्रा को जो दबाना शुरू कर देता है, तो उसकी वजह से यूरिन जो है वो बूंद बूंद करके निकलने लगता है। एक बार में जो है ब्लैडर इवैक्यूएट नहीं हो पाता प्रॉपर, और उसकी वजह से जो बार बार अर्जिंग होती है कि हमें यूरिन जाना है। बार बार यूरिन जाने की अर्ज इसलिए होती है दोस्तों क्योंकि आपका जो ब्लैडर है वो पूरा इवैक्यूएट नहीं हो पाता, यानी कि पूरा खाली नहीं हो पाता। उसकी वजह से आपको बार बार सेंसेशन होता है कि आपको यूरिन दोबारा से हो आए, और ये जो प्रॉब्लम है स्पेशली रात में ज़्यादातर देखी जाती है। इसके अलावा एक हेजिटेंसी सी रहती है यूरिन को स्टार्ट करने में, जो पेशाब करने में जो टाइम लगता है वो थोड़ा ज़्यादा लगता है। आपका जो यूरिन है वो देर से स्टार्ट होता है और देर तक ख़त्म होता है। जो ड्यूरेशन है वो लंबी हो जाती है क्योंकि आपका जो पेशाब है वो बूंद बूंद करके निकल रहा है, ड्रिबलिंग हो रही है, जो प्रोस्टेट है वो उसको दबा रहा है, यूरेथ्रा को दबा रहा है और इसकी वजह से जो ब्लैडर है वो पूरा खाली नहीं हो पा रहा है। दोस्तों ये जो यूरिन रिलेटेड symptoms है ये और भी कंडीशंस में देखे जाते हैं, जैसे कि प्रोस्टेटिस है, जिसे कि हम इन्फ्लामेशन बोलते हैं, प्रोस्टेट का इन्फ्लामेशन यानी प्रोस्टेट में सूजन आ जाना। तो अगर आपको प्रोस्टेटिस की दिक्कत है तो भी आपको ये सारे symptoms आना शुरू हो जाएंगे, या इसके अलावा अगर आपको प्रोस्टेट कैंसर की समस्या है तो भी आपको ये यूरिन रिलेटेड symptoms आना शुरू हो जाएंगे। तो मैं आपको एडवाइस करूंगा कि आप सबसे पहले कि कंफर्म करा लें कि आपको प्रोस्टेट की दिक्कत है या नहीं। उसके लिए जो आपके डॉक्टर हैं वो आपको एक अल्ट्रासाउंड लेके देंगे या फिर कुछ फिजिकल एग्जामिनेशन के थ्रू पता चल जाता है कि आपको प्रोस्टेट ग्लैंड की दिक्कत है। तो आइए जानते हैं क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस है जो प्रोस्टेट की वजह से आपकी बॉडी में दिखाई देना शुरू हो जाते हैं। अगर ये प्रॉब्लम अनट्रीटेड रहे तो जो प्रोस्टेट ग्लैंड है वो यूरेथ्रा को काफ़ी हद तक दबाना शुरू कर देता है। आपको जो है यूरिन ब्लैडर स्टोन भी हो सकते हैं, यूरिन में इन्फेक्शन भी शुरू हो सकता है और कई बार देखा गया है कि ब्लड भी आना शुरू हो जाता है। इसका जो नेक्स्ट कॉम्प्लिकेशन देखा है वो डैमेज टू किडनीज, यानी कि बैक प्रेशर की वजह से जो आपकी किडनी है वो डैमेज होना शुरू हो जाती है। तो ये सारे कॉम्प्लिकेशन जो कि प्रोस्टेट ग्लैंड की वजह से देखे जाते हैं। तो सबसे पहले तो आप मेडिकली डॉक्टर से पहले कंफर्म करा लें कि आपको बीपीएच है या नहीं, उसके बाद ही कोई treatment स्टार्ट करें। ये जो यूरिन रिलेटेड प्रॉब्लम है ये दिन के कंपैरिजन में रात में ज़्यादा होती है। आपको कई बार रात में पाँच से दस बार भी उठना पड़ जाता है यूरिन के लिए, जिसकी वजह से आपकी जो स्लीप है वो प्रॉपर नहीं हो पाती। तो आइए जानते हैं क्या क्या होम्योपैथिक मेडिसिन हम यूज़ कर सकते हैं इस प्रॉब्लम से निजात पाने के लिए। दोस्तों इसकी जो टॉप मोस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन है वो है सबल सेरुलुटा का मदर टिंचर, यानी कि सबल सेरुलुटा क्यू। ये जो सबल सेरुलुटा क्यू है ये होम्योपैथी में प्रोस्टेट ग्लैंड के लिए टॉप मोस्ट दवाई मानी जाती है। इसके जो symptoms है वो ये है कि फ्रिक्वेंट यूरिनेशन जो कि प्रोस्टेट ग्लैंड में देखा जाता है, बार बार अर्जिंग होती है आपको यूरिन की, यूरिन इन्फेक्शन है, आपको जो पेशाब में वो है वो जलन शुरू होने लग जाती है, पेशाब का ज़्यादा आना, पस सेल्स का ज़्यादा होना, या फिर आपके यूरिन ब्लैडर में स्टोन होना, इन सब चीज़ों में सबल सेरुलुटा बहुत ही अच्छा काम करती है। सबल सेरुलुटा उन लोगों में बहुत अच्छा काम करती है जिनको जो पेशाब है वो बूंद बूंद करके आता है, या फिर पेशाब को स्टार्ट करने में दिक्कत होती है, या फिर जो उसका जो फ्लो है वो ठीक से नहीं हो पा रहा, उस केस में जो है सबल सेरुलुटा बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। इसके अलावा ये इन्फेक्शन को भी ठीक करती है, ये किडनी को डैमेज होने से भी बचाती है और यूरिन ब्लैडर में जो आपके स्टोन बनना शुरू हो जाते हैं उसको भी काफ़ी हद तक कम करती है। सबल सेरुलुटा जो है प्रोस्टाइटिस सिस्टाइटिस और गोनोरिया के लिए भी बहुत ही इफेक्टिव दवाई है दोस्तों। प्रोस्टेट ग्लैंड की बढ़ने की वजह से अगर आपकी जो मैन पावर की समस्या है वो भी कम हो गई है तो उस केस में भी सबल सेलुटा बहुत ही अच्छा काम करती है। सबल सेलुटा जो मेडिसिन है वो मदर टिंचर फॉर्म में लेनी है और वो पानी में डाल के लेनी है आपको दिन में तीन बार, सुबह दोपहर शाम। अगर पॉसिबल है तो थोड़ा खाली पेट लें, ये बहुत अच्छा काम करेगी। इसकी जो नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों वो है थूजा। थूजा जो है आपको थर्टी पोटेंसी में लेनी है। थूजा जो है वो किसी भी ओवर ग्रोथ को कम करती है, जैसे कि प्रोस्टेट एक ग्लैंड है और इस ग्लैंड का जो साइज़ है उसको घटाने में थूजा बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। बट जो थूजा है वो आपको सिर्फ एक बार लेनी है, सुबह खाली पेट। इसकी दो ड्रॉप्स आप डायरेक्ट टंग पर भी ले सकते हैं। ये जो मेडिसिन है दोस्तों आपको छः से आठ महीने कंटिन्यू लेनी है। ऐसा नहीं होगा कि ये एकदम से रातों रात आपको जो है एकदम से यूरिन रिलेटेड प्रॉब्लम ठीक कर देगी, बट जो है ग्रेजुअली आपके जो symptoms है उसमें कमी आनी शुरू हो जाएगी। जैसे कि अगर आप रात में पाँच बार उठते हैं तो आप तीन बार जाया करेंगे, या जो आपको यूरिन होल्ड करने की जो क्षमता है वो बढ़ जाएगी, या फिर जो आपका फ्लो है वो बेटर होना शुरू हो जाएगा। तो ग्रेजुअली जो है आपको यूरिन रिलेटेड जो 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 प्रॉब्लम्स है उसमें आपको थोड़ा थोड़ा आराम आना शुरू हो जाएगा, बट एकदम से नहीं होगा, ये थोड़ा सा टाइम लगेगा। इसमें सिक्स टू एट मंथ जैसे जैसे इसका साइज़ कम होता चला जाएगा, जो आपका जो यूरेथ्रा है उसका जो प्रेशर है वो कम होना शुरू हो जाएगा और जो आपको यूरिन रिलेटेड symptoms आ रहे हैं वो बॉडी में ठीक होना शुरू हो जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों जिन लोगों को प्रोस्टेट की समस्या है उन लोगों को अपनी लाइफस्टाइल में भी कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे, जैसे कि उनको जो है बहुत ज़्यादा पानी नहीं पीना है और सोने से दो घंटा पहले पानी का जो इंटेक है वो कम कर देना है। इसके अलावा चाय कॉफ़ी का जो सेवन है वो बहुत ही रिस्ट्रिक्टेड कर देना है। इसके अलावा जो अल्कोहल और स्मोकिंग है वो भी आपको बंद कर देनी पड़ेगी। और इसके अलावा जो आपको बैलेंस डाइट लेना पड़ेगा अपनी डाइट में और एक रेगुलर व्यायाम भी करना पड़ेगा। इसके अलावा जो आपको अपना वेट है उसको मेंटेन करना पड़ेगा और एक बैलेंस डाइट लेनी पड़ेगी। दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आप लोग स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।